दर्शकों, Congress पर गालिब का ये शेर एकदम सटीक बैठता है कि दिल को बहलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है। जनता के जनमत से साफ है कि अभी भी लोगों को ब्रांड PM Modi पर पूरा भरोसा है, लेकिन विपक्ष और ख़ास तौर पर Congress ये बात पचा ही नहीं पा रही है कि जीत उनके हाथ न लग पाई और बेचैनी भी इसीलिए है कि वो चाह कर भी सरकार नहीं बना सकते। तो भैया किया क्या जाए, तो किया ये जाए कि बस ऊल जुलूल बयान देकर खबरों में बना रहा जाए। और क्या किया जाए, यही कर भी रही है Congress. और अब इस काम में Congress नेता Mallikarjun Kharge भी लग गए हैं और ऐसी बयानबाजी कर रहे हैं मानो लग रहा है कि खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे। बताते हैं आपको पूरी खबर विस्तार से। Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने प्रधानमंत्री Narendra Modi पर निशाना साधा। उन्होंने दावा किया कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली एनडीए की सरकार कभी भी गिर सकती है, क्योंकि पीएम के पास जनादेश नहीं है। उन्होंने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि एनडीए सरकार गलती से बनी है, PM Modi के पास जनादेश नहीं है, ये अल्पमत की सरकार है, ये सरकार कभी भी गिर सकती है। हम चाहेंगे कि ये चलती रहे, ये देश के लिए अच्छा है, हमें देश को मजबूत करने के लिए मिलकर काम करना चाहिए। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री की आदत है कि जो अच्छा चल रहा है उसे चलने नहीं देते। हालांकि इस देश को मजबूत करने की दिशा में सहयोग करेंगे। इससे पहले उन्होंने नीट परीक्षा मुद्दे पर प्रधानमंत्री Narendra Modi की चुप्पी पर सवाल उठाया और कहा कि केवल सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में फॉरेंसिक जांच ही लाखों युवा छात्रों के भविष्य की रक्षा कर सकती है। Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने दावा किया कि Modi सरकार ने शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी के माध्यम से नीट घोटाले को छुपाना शुरू कर दिया है। उन्होंने एक्स पर अपनी एक पोस्ट में कहा कि अगर नीट में पेपर लीक नहीं हुआ था तो पेपर लीक के कारण बिहार में तेरह आरोपियों को क्यों गिरफ्तार किया गया? क्या पटना पुलिस ने इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट ने शिक्षा माफिया और रैकेट में शामिल संगठित गिरोहों को पेपर के बदले तीस लाख रुपए से पचास लाख रुपए के भुगतान का पर्दाफाश नहीं किया? उन्होंने पूछा कि अगर Modi सरकार के मुताबिक नीट में कोई पेपर लीक नहीं हुआ तो ये गिरफ्तारियां क्यों की गईं? Kharge ने कहा, इससे क्या निष्कर्ष निकलता है? दर्शकों, सरकार एक्शन ले तो दिक्कत, ना ले तो दिक्कत। क्या सरकार न बनाने का जख्म इतना गहरा होता है?
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।